नमस्कार दोस्तों, welcome to swingtrade. Friends, आज के दिन में हम बात करेंगे Edelweiss फाइनेंस सर्विस कंपनी के बारे में। इस कंपनी का एनालाइज करेंगे। तो बहुत पहले भी इसके बारे में वीडियो बनाया था, लेकिन ये स्टॉक में अभी मुझे ऐसा लग रहा है कि बहुत बढ़िया सा अपॉर्चुनिटी है। अभी अगर आपके पोर्टफोलियो में ये स्टॉक है तो आप बिल्कुल आप टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, ये स्टॉक को होल्ड कीजिए। ये अपना एक बढ़िया सा प्राइस पे अभी स्टॉक आएगा, ठीक है। अभी थोड़ा दिन से थोड़ा कंसोलिडेशन में है, लेकिन क्या रीजन है, क्यों कौन सा लेवल तक आएगा उसके बारे में बात करेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले आप सबको जरूर रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आप इस चैनल पर नया है चैनल को तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, उसके साथ में घंटी बटन को भी ऑन करके रख लीजिए ताकि आने वाला वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइमली मिल सकता है। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए, इस वीडियो में और एक और एक चीज़ मैं बताना चाहूँगा फ्रेंड्स, यहाँ पे एक काफ़ी क्वेरी था तो उनका क्वेरी मैं लास्ट में वीडियो में बताना चाहूँगा। यहाँ पे जायडस वेलनेस के बारे में काफ़ी क्वेरी था, तो इस इसका जो एनालाइज है मैं लास्ट में वीडियो में बताता रहूँगा, ठीक है। तो आप बिल्कुल वीडियो में आखिर तक जरूर बने रहिए। तो जिनका ये क्वेश्चन था, ये क्वेश्चन का आंसर आपको लास्ट में मिलेगा कि वो स्टॉक में आपको क्या करके चलना चाहिए। फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए, Edelweiss फाइनेंस सर्विस में अगर हम देखते हैं यहाँ पे 5800 करोड़ का मार्केट कैप है। और एक चीज़ बताना चाहूँगा फ्रेंड्स, अगर आज के वीडियो आपने ये वाला नहीं देखा, ये वाला जाके जरूर देख लीजिए। ये सारे स्टॉक में ना ज़बरदस्त पोटेंशियल है, आपको ज़बरदस्त मीन्स 50% का तो पोटेंशियल अभी दे ही देगा, क्योंकि जिस हिसाब से ये स्टॉक मूवमेंट नहीं दिया है ना, ये सब ग्रेट कंपनी है, मार्केट लीडर भी है, ठीक। तो जैसे जैसे डेली वाइज स्टॉक में जहाँ पे जहाँ पे अपॉर्चुनिटी नजर आ रहा है तो वहाँ पे मैं बताते जा रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पे मैंने कुछ स्टॉक बताया था, वहाँ पे आज के दिन में काफ़ी सारा स्टॉक ने रन अप दे दिया। यहाँ पे कुछ stock high speed high risk stock बताया था, यहाँ पे भी कुछ स्टॉक भागने लग गया, ठीक है। ऐसे ये वीडियो को जरूर देखिए, यहाँ पे पता चलेगा कि कौन सा स्टॉक को आपको लेके चल सकते हैं। सारे डेट फ्री कंपनी है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए 5800 करोड़ का मार्केट कैप है। तो उसके साथ में अगर आरओसी की बात करेंगे कि आप 10% आरओसी क्यों है, तो फ्रेंड्स यहाँ पे अगर हम आरओसी के बारे में बात करेंगे, यहाँ पे आरओसी इतना ज़्यादा जनरेट नहीं हो सकता है। उसका रीज़न क्या है, क्योंकि यहाँ पे डिपॉजिट लेते हैं, वो आपका जो हम क्या करते हैं, ये फाइनेंस कंपनी है तो ये हमारा फंड को डिपॉजिट लेते हैं, उसके ऊपर इंटरेस्ट भी देते हैं, इंटरेस्ट से फिर वो क्या करते हैं, वहाँ पे लोन दे के वहाँ से मार्जिन जनरेट करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे 15% हम एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हैं। उसके दूसरी बात है, तो यहाँ पे प्रमोटर प्लेस भी जीरो है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर बुक वैल्यू की बात करेंगे तो यहाँ पे बिलो करंट प्राइस है, बुक वैल्यू यहाँ पे 70 है और करंट प्राइस अभी 62 पे चल रहा है, मतलब ज़बरदस्त एक अंडर वैल्यूएशन स्टॉक है। तो यहाँ पे देखिए, और दूसरी बात अगर बात करेंगे कंपनी किस फील्ड में, कंपनी बिल्कुल डाइवर्सिफिकेशन यहाँ पे पोर्टफोलियो है। यहाँ पे देखिए वेल्थ मैनेजमेंट भी है, वेल्थ एंड एसेट मैनेजमेंट 28% है। उसके साथ में अगर आप बात करेंगे तो यहाँ पे काफ़ी सारा यहाँ पे रेवेन्यू आता है। एसेट रिकंस्ट्रक्शन यहाँ पे 10% है, उसके साथ में इंश्योरेंस फील्ड से भी 30% रेवेन्यू आता है, उसके साथ में क्रेडिट बिजनेस से 32% आता है। तो ये सारे पोर्टफोलियो कंप्लीटली डाइवर्सिफिकेशन है। तो उसके साथ में एसेट मैनेजमेंट यहाँ पे म्यूचुअल फंड भी चौवालीस हज़ार करोड़ का यहाँ पे म्यूचुअल फंड मैनेज करते हैं। उसके साथ में अल्टरनेटिव ए यू एम यहाँ पे 29,000 करोड़ है। तो यहाँ पे काफ़ी सारा डाइवर्सिफिकेशन है।
कंपनी का अगर क्वार्टरली रिजल्ट के बारे में बात करेंगे तो अभी 1600 करोड़ का दिसंबर में सेल्स हुआ है, तो उसके साथ में सॉरी उसके साथ में नेट प्रॉफिट के बारे में अगर बात करेंगे 71 करोड़ का नेट प्रॉफिट भी देखने को मिला है। लास्ट चार क्वार्टर को अगर हम देखते हैं यहाँ पे सात सौ पिचहत्तर करोड़ का नेट प्रॉफिट देखने को मिला है, जबकि अब तक का सबसे हाईएस्ट है, हाईएस्ट नहीं है सॉरी, यहाँ पे 2008 को हाईएस्ट था जो कि 863 था, उसके बाद में यहाँ पे 995 था, लेकिन अभी जो लास्ट थ्री इयर्स में ज़बरदस्त एक नेट प्रॉफिट देखने को मिला है जो कि सात सौ पिचहत्तर करोड़ का। उसके साथ में यहाँ पे देखिए, यहाँ पे माइनस में था, अभी 775 करोड़ का यहाँ पे बढ़िया सा एक प्रॉफिट आ चुका है। तो उसके साथ में अगर हम यहाँ पे बैलेंस शीट में जाके देखते हैं, यहाँ पे रिजर्व तो 6500 करोड़ का रिजर्व है, रिजर्व भी ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो यहाँ पे नेक्स्ट जाके अगर हम देखते हैं प्रमोटर का होल्डिंग के बारे में, प्रमोटर के पास में 32 परसेंटेज का होल्डिंग है और पब्लिक के पास, एफआई के पास में 32 परसेंटेज का होल्डिंग है, जो कि स्ट्रॉन्ग हैंड्स में होल्डिंग है। यहाँ पे देखिए कुछ क्वार्टर में वो इंक्रीज भी कर रहे हैं, 32 परसेंट हो चुका है। उसके साथ में डीआई के पास में 2.6 परसेंटेज का होल्डिंग है और पब्लिक के पास में है यहाँ पे 22 परसेंटेज का होल्डिंग है। इस बेस पे अगर हम पब्लिक के पास में एक्चुअल 22 परसेंट देखेंगे, 27 परसेंट पब्लिक के पास में एक्चुअल नहीं है। यहाँ पे काफ़ी सारा इन्वेस्टमेंट भी है, यहाँ पे राकेश झुनझुनवाला जी का भी है, यहाँ पे काफ़ी सारे इन्वेस्टर का बार्कले का भी है, यहाँ पे बहुत सारे इन्वेस्टर का है। तो यहाँ पे तो उसको अगर माइनस कर देंगे तो पब्लिक के पास में आ जाएगा। तो यहाँ पे कितना परसेंट है, ऑलमोस्ट सेवन परसेंट अगर कम हो जाएगा तो पब्लिक के पास में ओनली ट्वेंटी परसेंट रहेगा। तो यहाँ पे चार्ट पे जाके जब देखते हैं तो यहाँ पे काफ़ी दिन पहले मैंने इसका वीडियो भी यहाँ पे बनाया था, मैंने बताया था कि ये स्टॉक में अच्छा सा अपॉर्चुनिटी है। अगर आपने ज़रूर देखा होगा तो यहाँ पे कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट कीजिए, इसके बारे में मैंने पहले भी वीडियो बनाया है। तो यहाँ पे Edelweiss में मैं क्यों बोल रहा हूँ यहाँ पे बहुत बढ़िया सा जंप आ सकता है। देखिए अभी तक का इतना बड़ा वॉल्यूम के साथ में कभी भी ट्रेडिंग नहीं हुआ था। आप अगर देखेंगे ना, देखिए इतना बड़ा वॉल्यूम के साथ में जब आया ना, यहाँ पे जरूर एक ज़बरदस्त बाइंग हो रहा है, एक बड़ा इन्वेस्टर जरूर यहाँ पे माल निकाला है, ठीक है। तो अभी वो क्या करना चाह रहे हैं, तो यहाँ पे हो सकता है स्टॉक को थोड़ा सा नीचे तक यहाँ पे लाएंगे, ठीक है, थोड़ा यहाँ पे नीचे तक लाएंगे, लेकिन उसके बाद में फिर से बाइंग होगा और ज़बरदस्त रैली आ सकता है ये स्टॉक में, ठीक है, जो कि मैं मेरा एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ, ऐसे ज़रूर होता है, ऐसा ज़रूर होता है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो पहला जो अगर आप इसमें पोजीशन बनाना चाहते हैं तो इमीडिएटली पोजीशन बना सकते हैं। अगर आपका पोर्टफोलियो में है तो आप होल्ड करके चलिए, ठीक है, आप इस स्टॉक को लॉस में सेल करने की ज़रूरत नहीं है, आप इसको होल्ड कीजिए। तो यहाँ पे कौन सा टारगेट तक आपको होल्ड करना है, आप ये टारगेट तक लेके चल सकते हैं, नहीं तो यहाँ पे स्टॉक में ऑल टाइम हाई तक, यहाँ पे लेटेस्ट जो हाई है तो यहाँ तक लेके चल सकते हैं, ठीक है, जो कि 99 का लेवल तक। अगर 99 का लेवल तक लेते हैं तो कितना परसेंटेज का प्रॉफिट होता है वो भी देखना बहुत ज़रूरी है। तो यहाँ पे अगर इस लेवल पे हम बाई करके चलते हैं तो यहाँ पे इस लेवल तक अगर हम लेके चलते हैं, यहाँ पे 58 परसेंटेज का गेन, यहाँ पे 58 परसेंटेज का गेन है, यहाँ पे एक साल भी नहीं लगेगा फ्रेंड्स, मैं आपको बता रहा हूँ ना, इसमें एक साल भी नहीं लगेगा।
यहाँ पे बहुत जल्दी एक क्विक गेन आ सकता है, क्योंकि इसका जब आप बात करेंगे ना, ये स्टॉक में देखिए ऑल टाइम हाई कहाँ तक है, तो हम तो ऑल टाइम हाई तक नहीं जा रहे हैं ना, तो मुझसे पहले है। तो यहाँ पे जो रेजिस्टेंस है तो रेजिस्टेंस के पास में हम प्रॉफिट बुकिंग करके निकल जाएंगे। लेकिन उससे पहले अगर आप सोचते हैं कि और एक सेफली अगर स्टॉक में प्रॉफिट बुकिंग करेंगे तो मैं आपको दूसरा एक लेवल भी बताना चाहूँगा। यहाँ पे और एक रेजिस्टेंस है, तो उस बेसिस पे, उस रेजिस्टेंस पे अगर आपको प्रॉफिट बुकिंग करना है तो वहाँ तक का जो टारगेट होता है 91 का लेवल है। 91 का लेवल तक अगर इस स्टॉक में बने रहते हैं तो यहाँ पे 47% का गेन मिल सकता है, जो सेफली है। सेफली 47% पे आप प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हैं, जो कि 91 का टारगेट है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर देखेंगे तो यहाँ पे 47% में बहुत अच्छा पैसे बनता है फ्रेंड्स, ठीक है। तो ये स्टॉक में अगर आपको खरीदारी करना है तो अपना खुद का फाइनेंशियल एडवाइजर से ज़रूर सलाह ले लीजिए, उसी बेसिस पे आपको खरीदारी करना है। इसमें मेरा बाय और सेल का रिकमेंडेशन बिल्कुल भी नहीं है फ्रेंड्स, ठीक है। जो भी करना है अपना एनालिसिस पे करना है। फ्रेंड्स अगर आप मेरे साथ में पर्सनली जुड़ना चाहते हैं, यहाँ पे व्हाट्सअप का नंबर दिया हुआ है, इस नंबर पे आप मेरे साथ में जरूर पर्सनली जुड़ सकते हैं। काफ़ी सारे स्टॉक है जो कि बहुत बढ़िया वैल्यूएशन पे मिल रहा है। वो स्टॉक को लेके अगर आपके पास में कुछ वीक स्टॉक है तो वो स्टॉक को अपना इमीडिएटली निकाल के अच्छा सा स्टॉक को कर लेंगे ना, तो आपका एक साल में हंड्रेड परसेंट का भी प्रॉफिट आ सकता है। एक साल में फिफ्टी सिक्सटी सिक्सटी परसेंट का प्रॉफिट तो आ ही जाता है, क्योंकि जिस हिसाब से स्टॉक अभी इतना अंडर वैल्यूएशन पे अवेलेबल है, वो स्टॉक में ज़बरदस्त रैली आएगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए दूसरी बात अभी बात करेंगे तो यहाँ पे जायडस के बारे में, जायडस के बारे में अगर हम बात करेंगे जायडस वेलनेस में फ्रेंड्स, यहाँ पे जो आपके सवाल है ना, तो ये स्टॉक में कंपनी में मुझे इतना कुछ प्रॉब्लम नज़र नहीं आ रहा है, क्योंकि कंपनी का मार्केट कैप देखिए दस हज़ार करोड़ का मार्केट कैप है, जो कि स्मॉल कैप कंपनी है। उसके साथ में debt almost debt low debt company है, जीरो पॉइंट वन टू का डेट है। उसके साथ में स्टॉक का जो ऑल टाइम हाई है टू थाउजेंड फोर हंड्रेड है, four, four, two thousand four hundred seventy seven है। लेकिन उसके साथ में अगर एक चीज़ देखें, काफ़ी करेक्शन में आ चुका है, लेकिन प्रमोटर होल्डिंग भी सिक्सटी फोर परसेंटेज का प्रमोटर के पास में होल्डिंग है, जो भी बढ़िया है। उसके साथ में कंपनी का प्रॉफिट अगर देखेंगे तो प्रॉफिट भी अब तक का हाईएस्ट प्रॉफिट दिया है। देखिए लास्ट चार क्वार्टर में तीन सौ करोड़ का यहाँ पे प्रॉफिट दिया है। तो यहाँ पे अगर सेल्स के बारे में बात करेंगे, सेल्स भी यहाँ पे वन थाउजेंड नाइन हंड्रेड करोड़ का सेल्स भी देखने को मिला है। तो यहाँ पे सेल्स भी बढ़िया है, प्रॉफिट भी बढ़िया है। ये जो क्वेश्चन था ना, ये क्वेश्चन था राहुल जी का, राहुल, राहुल जी एक थे और एक इजी कोड थे, मतलब ये दोनों भाई के सवाल था। यहाँ पे सेल्स के बारे में अगर बात करेंगे, सेल्स तो कंटिन्यूअसली ग्रोइंग होते जा रहे हैं, सेल्स में कोई प्रॉब्लम नहीं, प्रॉफिटेबिलिटी हमेशा इंक्रीज होते जा रहे हैं। उन्नीस सौ पिचहत्तर करोड़ का यहाँ पे सेल्स देखने को मिला है। उसके साथ में नेट प्रॉफिट भी तीन सौ करोड़ का नेट प्रॉफिट है, बढ़िया नेट प्रॉफिट भी देखने को मिला है। उसके साथ में बैलेंस शीट में अगर हम देखते हैं, यहाँ पे रिजर्व भी हमेशा ग्रोइंग होते जा रहा है, जो कि बहुत बढ़िया है। उसके साथ में बोरोइंग भी यहाँ पे धीरे धीरे कम होते जा रहा है, पाँच सौ चालीस करोड़ का ओनली बोरोइंग है इसके साथ में। उसके साथ में प्रमोटर होल्डिंग की बात करेंगे, प्रमोटर होल्डिंग भी बढ़िया है, सिक्सटी फोर परसेंट प्रमोटर के पास में होल्डिंग है, थ्री परसेंट यहाँ पे एफ आई के पास में होल्डिंग है, तो यहाँ पे एफ आई अपना स्टेक भी इंक्रीज कर रहे हैं। उसके साथ में डी आई के पास में twenty four point eight percentage का होल्डिंग है, लेकिन यहाँ पे डी आई तो एक्चुअल डी आई में ट्वेंटी फोर परसेंट नहीं है, क्योंकि ये अगर निकाल देंगे तो डी आई के पास में इतना ज़्यादा होल्डिंग नहीं है।
तो ओवरऑली अगर हम बात करेंगे कंपनी के बारे में, ओवरऑली फाइनेंशियली कंडीशन तो बहुत बढ़िया है, इतना ज़्यादा कुछ प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन एक चीज़ अगर हम देखेंगे यहाँ पे, एक चीज़ मैं यहाँ पे ज़रूर बताना चाहूँगा, यहाँ पे आर ओ सी सिक्स परसेंट दिखा रहा है, यहाँ पे आर ओ सी कुछ कम है, लेकिन फाइनेंशियल रेशियो में जाके अगर देखते हैं तो यहाँ पे पहले आर ओ सी ज़बरदस्त आर ओ सी रहा है, जो कि twenty six percent, twenty three percent, twenty three percent, अभी सिक्स परसेंट है। लेकिन बाकी सब फाइनेंशियली पैरामीटर सही है, कुछ प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन एक चीज़ अगर आप नज़र करेंगे ये स्टॉक में, एक चीज़ मुझे जो नज़र आ रहा है, ये बहुत वोलेटाइल स्टॉक है, ठीक है ना। स्टॉक जब भागता है, जब गिरता है ना, बहुत बहुत ज़बरदस्त तरीके से गिरता है। पहले का डाटा से अगर हम चेक करेंगे, देखिए यहाँ से लेके यहाँ तक का कितना परसेंटेज गिरा था पहले, 59% गिरा था, 60% गिरा था पहले, ठीक है, जो कि 2012 में। उसके बाद में देखिए ये स्टॉक में क्रैश हुआ है, पहले हुआ है, बिल्कुल हुआ है। यहाँ से देखिए यहाँ पे 43% का भी करेक्शन आया है। उसके बाद में देखिए कोविड के टाइम पे, कोविड से पहले, सॉरी कोविड के टाइम पे नहीं है, कोविड से पहले स्टॉक में देखिए कितना परसेंटेज का करेक्शन आया है, 45% का करेक्शन कोविड के टाइम पे आया है, कोविड से पहले आया है। और कोविड के टाइम पे देखिए यहाँ पे देखिए 40% का करेक्शन आया है। तो मतलब ये स्टॉक में अराउंड 40% का करेक्शन आता ही है, ठीक है। बहुत वोलेटाइल स्टॉक है, इसलिए जब इन्वेस्टमेंट करते हैं ना, उससे पहले उसका चार्ट पैटर्न भी जरूर देख लेना चाहिए। अभी भी सेम टू सेम 41% पे करेक्शन पे है, ठीक है। मेरे हिसाब से करेक्शन ऑलमोस्ट ओवर हो चुका है ये स्टॉक में, आपको पैनिक करने की ज़रूरत नहीं है। ऑलमोस्ट जो माल यहाँ पे सेलिंग था, सेलिंग माल निकल चुका है, तो यहाँ पे आपको बिल्कुल इंतजार करना पड़ेगा। आप इंतजार कीजिए, बहुत ज़बरदस्त रैली है क्या आ सकता है, क्योंकि ये स्टॉक का चार्ट पैटर्न हमेशा बताता है जब गिरता है ना उसी रेट पे बढ़ता भी बहुत ज़बरदस्त है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आप लॉस में हैं तो आप लॉस में सेल मत कीजिए, आप इस स्टॉक को होल्ड कीजिए, अपना प्राइस ज़रूर देखने को मिल सकता है। फाइनेंशियली कंडीशन सही है, ठीक है फ्रेंड्स। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिए, फ्रेंड्स के साथ में शेयर कीजिए। अगर चैनल पे नया है चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। उसके साथ में यहाँ पे मोबाइल नंबर दिया हुआ है, अगर पर्सनली जुड़ना चाहते हैं यहाँ पे मैसेज करके जरूर जुड़ सकते हैं। Thank you very much friends for watching this video. मिलते हैं नया एक वीडियो के साथ में।